तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं संदीप परमार अपने चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ। क्या डोज कॉइन के प्राइस को लेकर बहुत बड़ा मोमेंटम चल रहा है? क्या फिर आने वाले समय में डोज कॉइन के प्राइस में उछाल देखने को मिलेगा? वो कौन लोग हैं जो चाहते हैं कि डोज कॉइन में एक बहुत बड़ा पंप आए? जी हाँ जी हाँ दोस्तों, इन सभी प्रश्नों का जवाब हम अपनी इस वीडियो के माध्यम से आपको देंगे। अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखें। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे, सबसे पहले बात कर लेते हैं जी हाँ दोस्तों डोज कॉइन के बारे में। तो अगर डोज कॉइन की बात करें तो सबसे पहले हमारे मन में एक ही व्यक्ति का ख्याल आता है, वो है एलोन मस्क। जी हाँ दोस्तों, टेस्ला के सीईओ एलोन मस्क चाहते हैं कि डोज कॉइन में एक बहुत बड़ा उछाल देखने को मिले। इसको लेकर वो कुछ ना कुछ नया करते रहते हैं, चाहे वो ट्विटर पर ट्वीट करें या फिर चाहे वो ऐसी न्यूज़ मार्केट में फ्लैश कर देते हैं कि टेस्ला अगर आप कोई भी कार बाई करते हैं तो डोज कॉइन को टेस्ला एक्सेप्ट करेगा। जितने भी उसके इन्वेस्टर्स हैं या फिर जितने भी उसके बड़े बड़े डीलर्स हैं वो डोज कॉइन के थ्रू टेस्ला खरीद सकते हैं। तो ऐसी बहुत सारी न्यूज़ मार्केट में एलोन मस्क के द्वारा फ्लैश की जाती हैं या फिर एलोन मस्क के द्वारा मार्केट में प्रसारित की जाती हैं, फैलाई जाती हैं, जिससे डोज कॉइन के प्राइस में उछाल देखने को मिले। लेकिन पिछले कुछ छः महीनों से ऐसा कुछ भी नहीं देखने को मिला है। और अभी जो न्यूज़ निकल के आई है उसमें जो एलोन मस्क हैं उन्होंने ट्वीट किया है मैकडोनल्ड को कि उन्होंने उन्होंने बताया है कि वो मैकडोनल्ड का हैप्पी मील खाते हुए टीवी पे दिखेंगे। अगर मैकडोनल्ड डोज कॉइन को एक्सेप्ट करता है उसके बाद क्या होता है, आप देख सकते हैं कि हज़ारों टाइम उसे रीट्वीट किया जाता है और हज़ारों टाइम उसे लाइक किया जाता है और यही देखने को मिला है। उसके बाद मैकडोनल्ड ने भी उसके बाद रीट्वीट कर दिया और उन्होंने कहा है कि if Tesla accept Grima coin, जी हाँ दोस्तों, अगर टेस्ला जैसी कंपनीज मीम कॉइन को और ऐसे डोज कॉइन को एक्सेप्ट करती हैं तो हम भी इसके बाद मार्केट में एक भूचाल आ जाता है और बहुत सारे ट्वीट्स फ्लो मार्केट में आ जाते हैं, कमेंट्स आ जाते हैं। और कुछ लोगों का मानना है कि अगर मैकडोनल्ड अगर ऐसा करता है मीम कॉइन्स को या फिर ग्रीमा कॉइन्स को अगर एक्सेप्ट करता है तो वो मैकडोनल्ड से और भी ज़्यादा बर्गर खाएंगे या फिर और भी ज़्यादा मैकडोनल्ड पे जाएंगे। लेकिन कुछ लोगों का साथ ही साथ आपको पता है पॉजिटिव के साथ नेगेटिविटी भी आती है कहीं ना कहीं। तो बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो ये चाहते हैं कि मैकडोनल्ड ऐसे मीम कॉइन को यहाँ पर एक्सेप्ट ना करे। और उन्होंने ये भी कहा है कि अगर मैकडोनल्ड ऐसा करता है तो मैकडोनल्ड से बर्गर या फिर कोई और भी ऐसी चीज़ है जो कि हम पसंद है वो हम खाना छोड़ देंगे। तो मार्केट में अभी एक स्थिति है जिस पे मैकडोनल्ड सोचने का विचार कर रहा है कि क्या उसे वो एक्सेप्ट करना चाहिए। उसके बाद ट्विटर पे अगर हम ट्वीट की बात करें तो एलोन मस्क के ट्वीट के बाद मैकडोनल्ड ट्वीट करता है, उसके बाद बहुत सारे ऐसे ट्वीट्स की जाते हैं कि आने वाले समय में हो सकता है कि मैकडोनल्ड ऐसे मीम कॉइन को एक्सेप्ट करे जिसमें आपका शिबा इनु है या फिर डोज कॉइन है। अगर ये सब होता है या फिर ऐसी बड़ी बड़ी फूड चेन्स ऐसी मीम्स कॉइन को एक्सेप्ट करती हैं तो आने वाले समय में डोज कॉइन के प्राइस में या फिर बाकी मीम कॉइन में आपको एक उछाल देखने को मिलेगा। तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं, एलोन मस्क की बात करें, जो कि चाहते हैं डोज कॉइन के प्राइस में उछाल देखने को मिले। कि दोस्तों आपने अभी तक डोज कॉइन में इन्वेस्ट नहीं किया है तो आप ज़रूर इन्वेस्ट करें।
फ्रेंड्स, अगर हम अभी के डोज कॉइन की प्राइस की बात करें तो ग्यारह रुपये पे अभी ये ट्रेड कर रहा है, एक परसेंट की गिरावट है और पिछले कुछ दिनों से बात करें तो बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है, लेकिन बाइंग बहुत अच्छी हो रही है। तो अगर आप डोज कॉइन जैसे कॉइन में अगर आप बाइंग करते हैं तो आप ग्यारह रुपये पे एंट्री लेकर बीस रुपये के आसपास आराम से एग्जिट कर सकते हैं। अगर हम दो एक डॉलर की बात करें तो आने वाले समय में आपको फिर से डोज कॉइन के आसपास पहुंचता हुआ दिखेगा, क्योंकि अभी क्रिप्टो मार्केट में गिरावट है, लेकिन बड़े-बड़े वेल जिस तरीके से बाइंग कर रही हैं, आने वाले समय में कुछ नया देखने को मिलेगा, या फिर क्रिप्टो मार्केट में आने वाले समय में भूचाल आने वाला है, या फिर फ्यूचर ही क्रिप्टो मार्केट का है। आप इन सभी बातों को सोचकर क्रिप्टो मार्केट में जरूर इन्वेस्ट करें और डोज कॉइन जैसे कॉइन में, मीम कॉइन में इन्वेस्ट करें, जो कि आपको आने वाले समय में काफ़ी अच्छा रिटर्न देंगे। तो दोस्तों, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपका एक छोटा सा सपोर्ट हमारे लिए मोटिवेशन का काम करता है। Thank you.